तबस्कार आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूँ सईद अंसारे स्वागत है आपका विशेश शिमला में एक मस्जिद में अवैद निर्माण को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस में राजनितिक महा भारत छड़ गया कॉंग्रेस की सुक्खु सरकार में क्यबिनेट मंतरी अनिरुद सिंग ने मस्जिद में अवैद निर्माण के मुद्यक उठा गर अपनी ही सरकार को सहज कर दिया मंत्र अंडेरुद्ध सिंग ने विधान सभा में पूछा कि जब एक मंजिल की स्विक्रिती मिली थी तो पांच मंजिल कैसे बना ली आप उन्होंने इस शिम्ला में मुसल्मानों की बरती आबादी पर भी सवाल उठाए अब मामला अदालत में हैं पूरे विवात पर मुखी मंदरी सुक्विंदर सिंग सुक्खु कह रहे हैं कि शान्तिपून प्रदर्शन से हमें आपक्ती नहीं लेकिन गानून ववस्था बिगालने वालों के वरुद्ध कड़ी कारवाई हम करें अगर दो दिन में सरकार नेना करती है इसको अटाने का सुठीक अन्यता हिंदू समाज अबना वास्ता स्वेम तै करेगा और हम चाहते कि अवैच मज्जित है यह यहाँ पर दिल नी चाहिए आम तोर पर शांत रहने वाले शिमला में एक मज्जित में अवायद निर्मान और मुसल्मानों की पड़ती आबादी पर वावाल मचा रहे है स्थानी यह लोगों ने मज्जित में अवायद निर्मान को लेकर मोर्चा को दिया है लोग कॉंग्रस के सुखु सरकार के खिलाफ नारे बाजी करते वे कह रहे हैं कि तुरंत मज्जित में कराए गए अवायद निर्मान को गिराय जाए अब इस पर सियासत भी तेज हो गई लेकिन पहले ये समझ है क्या खिर शिमला में मज्जित को लेकर ये हंगामा क्यों हो रहा है शिमला के संजॉली इलाके में एक मस्जिद में अवायत निर्मान को लेकर हिमाचल सरकार के ग्रामेड विकास मंतरी अनुरूद सिंग ने विदान सभा में 4 सितंबर को ये मुद्दा उड़ा उनके बयान से पहले स्थानी लोगों ने मस्जिद का घिराव किया और उसके अवायत निर्मान को गिराने की मान की मंतरी अनुरूद सिंग ने कहा मस्जिद में एक मंजिल के जाज़त लेकर पांच मंजिले कैसे बन गई इसे से कमिट पास होते हैं में विक्ते गवाहां उस बात का में आज क्राइम हो रहा है ड्रग्स का क्राइम हो रहा है चोरियों चोरियां हो रही है सर लव जिहाद जो सबसे वड़ी बात है सर इसके ओपर भी ध्यान देने वाली बात है मस्जीद में अवायद निर्माड मामले में शिमला के चाड़ा मैदान इलाके में हो रहे प्रदर्शन में कैबिनेट मंतरी अनुद सिंग रिशा में अनुद सिंग ने कहा कि जब मस्जीद में अवायद निर्माड हो रहा था तो प्रशासन ने मस्जीद का बिजली पानी का करनक्शन क्यों नहीं काड़ा उन्होंने कहा कि शुरुवात में मुस्लिम समुदाय के इस इलाके में सिर्फ 190 लोग थे तो वो इतनी जल्दी 1900 कैसे हो गए उन्होंने कहा कि ये जमाद के हैं या रोहिंग्या के इनकी जाज होनी जाए इस थिती में 190 का उलेख किया गया यहां पर 190 लोग है जो रिजिस्टर है तो 1900 कैसे हो गए सर आप किसी भी बजार में चले जाएए चाहे संजोली बजार चले जाएए चाहे धली चले जाएए कसुम्टी चले जाएए लकड बजार चले जाएए सर जगा जगा पे लोगों के चलने के जगा नहीं है मैं आपसे मांग करता हूँ कि इसको जो हटाया जाए 190 लोगों की वेरिफेकेशन करी जाए और बाकी जो है साफ करे जाए से उन्होंने विदान सभा में मुख्यमंतरी सुखविंदर सिंग सुख्रू से इसकी जाच कराने की मांगी खास बात यहे कि जब उन्होंने इस मुद्दे को सदन में उठाया उनकी पार्टी कॉंग्रेस की तरब सनाटा था खुद मुख्यमंतरी सुखिंदर सिंग सुख्व गंभीर मुद्रा में बैठे रहे लेकिन पीजेवी बिरहायकों ने इस पर खूब तालियां बजाए केवल मातर हिमाचली बॉनिफाइड होना चीए वही तजब तयब जारी हो सकता सर ये कानून आना चीए इतना ही नहीं अन्दुद सिंग के पास बैठे विक्रमादित सिंग भी तालियां सुनकर मुस्कुराने से खुद को रोग नहीं बारे सदन के अंदर मंत्री की ओर से अपनी ही सरकार और पुशासर पर सवाल उठाने वाले इस बयान पर अब सियासत थेज होगी तरसल कॉंग्रेस के लिए बुद्दा चूखी वाला साबित हो सकता है इसलिए कॉंग्रेस के नेता इस पर संभल कर बोल रहे है हमारा ये दायत्व बनता है कि हम न्याय पूरवक विदिन दी आमबेट अफ लौव विदिन दी आमबेट अफ चॉंटिशन और विदिन इन इन इस पर्टिकुलर कॉंटेक्स दी आमबेट अफ दी मियूंसिपल एक्ट हम इसमें कारवाई करे इस तरीके की कोई भी में नहीं है और मेरा ये विनमर नवेदन सबसे रहेगा कि कानून को अपनी कारवाई करने दे जहां सीम सुखिंदर सिंग सुखु इस मामले में शांति पूर्ण प्रदर्शन की हिरायत दे रहे हैं वहीं पूर्ण सीम और बीजेपी नेता जैराम ठाकुर मज़िद में करा कि अवायद निर्मान पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं तो देश में सभी नागरी के संबान है कि परदेश में को हाथ में लेने का किसी के पास कोई अधिकार नहीं है अगर नहीं हुई है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि अब हो जाए अब मस्जीद में अवायद निर्मान से शुरू हुए इस विवाद की आग मुस्लिमों की पढ़ती आबादी तक कहुँच गई हो जिस पर पीजेपी और कॉंग्रेस में आपस में जुबानी जंग जारी है विकास शर्मा शिमला आज तक हिवाचल प्रदेश सरगार की ओर से सदर्ण में दिये गए बयान के अरुसार जिस मस्ज़द को लेकर विवाद हो रहा है उसके बारे में दस्तवेस क्या कहते हैं वो हम यहाँ पर आपको बताते हैं मस्ज़द का उलेक रिवन्यू रिकार्ड बे दर्ज है लेकिन इस मस्ज़द को लेकर पहली बार नगरनिगम में शिकायत 2010 में हुई जब पुरानी मस्ज़द तोड़कर बिना स्विकरिती के नई मस्ज़द बनाई गई जबकि वक्फ की ओर से 2012 में मस्ज़द बनाने का एनोसी लिया गया दी गई इसकी अप्लिकेशन दी गई उसके बाद एक प्रतिवादी ने एक मनजल का प्रस्तावित नक्षा अदालत में सुनवाई अभी जारी है तो शिमला में मस्ज़द के अवैयत निर्मार पर हो रहे राज़ित घंगामे पर ए आई एमाएम के अध्यक्ष असद उद्दीन ओवेसी ने कहा है कि राहूल गांदी कहते हैं कि कॉंग्रेस मुहबत के दुकान खोल रही है लेकिन उ पर उसी ये दावा कर रहे हैं कि मस्ज़द की बनी सभी चार मनजलें 2019 में ही बनकर तयार हुई है तो सवाल ये है कि बुरे विवाद में कौन सच बोड़ा है और कौन चूट जो ये मामला है ये वकबोड देख रहा है इस मामले को शिमला के संजोली लाके में जिस मस्जिद में चार मंजिल अवैद निर्माड पर बवाल हो रहा है आज तक ने उसके मौलवी शहजाद इमाम से बात की देखो जी ये जो मस्जीद है ये नाइंटी फोटी सेवन से प पर हुई है इसका जो मैटर चला वागोड में चलावा है ये इल्लीगल कंस्ट्रक्शन है वैसे तक जब कोड का मेटर तुमें इसमें क्या क्या सकता हूं जो ये उपरी वाली बिल्दिंग्स बनी है जो सबसे टॉप फ्लोर है ये आपने कब बनाए ये ये नौ साल से इसम में मस्जिद से सटे घर में रहने वाले भाटिया परिवार से सच जानने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि मस्जिद कैसे विकसित हुई और कैसे अवैध निर्माड हुआ। मंतरी अनरुट सिंग ने बढ़ते मुस्लिमों के आबादी पर सवाल उठाकर भी नई बहस शेड़ी है। हिमाचल सरकार का दावा है कि मस्जिद जिस जमीन पर बनी है वो उसकी है लेकिन करीब दस साल मुकदमा चलने के बाद पता चला कि संपत्ती वक्त के नाम है। हिमाचल परदेश के मुक्य मंतरे सुखविदर सिंग सुकू ने आज तक से बाद चीप में कहा कि हर धर्म के लोगों की रक्षा करना सरकार करना। हिसे में कौई जाद बाद बाद परदेश करता है। आचिंता की बात नहीं है। सब ठीक है क्योंकि सोहाथ उन्वातावन में कई वार भावनात्मक रूप में कोई नो कोई बात हो जाती है लेकिन ऐसी बात हमाचर परदेश में भी नहीं है इसको डिमॉलिश करने की मांग हो रही है और ये कहा जा रहे हैं कि 190 से 1900 होगे उनकी वेरिफिकेशन हो बांगलादेश या दूसरे जो रहंगी या मुसलिम हैं वो यहां पर आ गये हैं सरकार के मंत्री नहीं नहीं है अगर आप मुझसे पूछ रहे हो तो परदेश के मुख्या मंत्री होने के नाते मेरे मुझे सभी सुमधाय के लोगों का सम्मान करना है जहाँ गलत है वहाँ गलत होगा जहाँ सही होगा लेकिन कानून विवस्ता हम बिलकुल भी बिगरने नहीं देंगे और किसी को भी कानून अपने हाँ में लेने की इजाज़त हमारी सरकार ने देगी विशेश में आज के लिए बस इतना ही आप प्लीज अपना बहुत खैल रखियेगा देखे रहे आज तक